नमस्कार, अमीता की किचिन में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, आज मैं बनाने जा रही हूँ वेजी टेरियन मूंग दाल बिर्यानी जिसकी रेसिपी आप सभी के साथ में शेयर कर रही हूँ, मूंग दाल बिर्यानी बहुत स्वाधिस्ट और हेल्दी होती है, चलि करूंगी और 10 मिनिट के लिए सोक करने को रख दूँगी तब तक मैं सबजी आपनी कट कर लेती हूं यह देखिए मैंने अपनी सारी सबजी और इसके बाद 5-6 काली मिर्च डालेंगे हमें जादा खड़े मसालों का इस्तमाल नहीं करना है और फटा फट हम इसमें प्याज, हरी मिर्च और कुटा हुआ अधरा कैट कर देंगे और कंटीनियू हम इसको भूनते रहेंगे जब तक यह गोल्डन ब्राउन कलर का नहीं हो जाता यह देखिए हमारा गोल्डन ब्राउन कलर का अभी हो गया है तो अब इसमें मैं पिसे हुए मसाले डालूंगे एक चम्मच हल्दी, दो चम्मच धनिया और एक चम्मच मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और दो चम्मच बिर्यानी मसाला हम इनको एड़ कर देंगे इस पे गैस को धीमा करेंगे जिससे हमारे मसाले जले नहीं और थोड़ा सा हम इसमें पानी भी डालेंगे बहुत थोड़ा डालना है और चलाएंगे अब हम इस पे दो चम्मज दही के डालेंगे और दोनों को मिक्स करेंगे जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इस पे हम टमाटर एट कर देंगे टमाटर को हम पांच मिनिट तक धक के पकाएंगे अब ये हमारे टमाटर अच्छे से पक गए हैं तो मैं इसमें तीन चम्मच घी के एट करूँगी घी से स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है अब मैं अपनी सारी कटी हुई सबजियां इस पे डालूँगी और अच्छे से चलाऊंगी और आधा कप इस पे पानी डालूँगी और ढ़क के 10 मिनिट के लिए पकाऊंगी जिससे 30% सबजियां हमारी पक जाएंगी दस मिनिट हो चुके हैं तो अब मैं नमक एड़ करूँगी और दाल चावल का सोक किया हुआ मिक्षर एड़ करूँगी चार कटोरी में मैं पानी एड़ करूँगी पानी मैं गरम इस्तमाल करूँगी मैंने उन्ही कटोरी का इस्तमाल किया है जो मैंने measurement के लिए लिया था अब इसे हम दोबारा से ढखके 10 मिनिट के लिए पकाएंगे ये देखिए हमारा ये अभी पक गया है तो अब इसमें मैं नीबू एड़ करूँगी अब मैं इसे medium आज में 10 मिनिट के लिए दोबारा पकाऊंगी और ये देखिए हमारा बनके रेड़ी हो गया है तो मैंने इसमें तीन चम्मज घी डाला है और इसमें मैं कटा हुआ धनिया भी मैंने एड़ किया है गैस को हम बन कर देंगे और पांच मिनिट के लिए ढखके रख देंगे अब ये हमारा परूसने के लिए रेडी है ये रेसिपी बहुत ही जादा एजी है और बहुत ही टेस्टी बनती है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और सस्क्राइब करें पहला आइकन जरूर दबाएं जिससे मेरी नेक्स्ट रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी थैंक यू